मैं गदीमा अगरवाल, आप सभी कवंदन करती हूँ, अभी नंदन करती हूँ। आईए, आज़ हम सुनते हैं चैत्रपॉर्णिमा की कहानी एक नगर में सेठ सेठानी रहते थे, सेठानी रोजाना, भगवान श्री हरी की पूजा भक्ती भाव से किया करती लेकिन सेठानी का पूजा करना उसके पती को बिल्कुल पसंद नहीं था इस कारण एक दिन सेठ ने उसे घर से निकाल दिया सेठानी घर से निकल कर जंगल की ओर चल दी तास्ते में सेठानी ने देखा कि जंगल में चार आदमे मिट्टी खोद रहे हैं यह देखकर सेठानी ने उनसे बोला कि आप लोक मुझे किसी काम पर रख लू। सेठानी के कहने पर उन्हें ने सेठानी को नोक्री पर रख लिया, लेकिन सेठानी बहुत कौमल थी, इस वजय से उसके हाथ पर चाले पड़ गए। यह देख चारो आदमी ने सेठानी से काम चोड़ने की बात कहीं और कहा इसकी जगें तुम हमारे घर का काम कर दो। सेठानी के मान जाने पर वे उसे अपने घर ले गए वहां वे चारों आदमी रोजाना चार मुठ्धी चावल लाते और उसे बाट कर खा लेते। इसे देखकर सेथानी ने उन चारों आदमी को आठ मुठी चावल लाने को कहा सेथानी की बात मानकर चारों आदमी आठ मुठी चावल लाए इन चावलों का सेथानी ने भोजन बनाया और भगवान विश्नु को भोग लगा कर सभी आदमियों को परोज दिया इस बार चारों आदमियों को भोजन बहुत स्वादिश्ट लगा और सेठानी से खाने की तारीफ करते हुए इसका राज पूछा तो सेठानी ने कहा कि ये भोजन भगवान विश्णू का जूठा है इसी वज़े से आपको स्वादिश्ट लग रहा है उधर सेठानी के जाने के बाद से सेठ भूका रहने लगा आसपास के लोग उसे ताने मारने लगे कि ये पतनी की वज़े से ही खाना खा रहा था लोगों की बाते सुनकर सेठ सेठानी को जंगल में ढूनने निकल गया चलते चलते रास्ते में उसे वही चारो आदमी मिट्टी खोदते हुए दिखाई दिये सेठ ने उनसे कहा कि तुम मुझे काम पर रख लो तब चारो आदमी ने उसे भी काम पर रख लिया लेकिन सेठानी की तरह मित्ती खोदने से सेठ के हाथों में भी छाले पड़ गए यह देखकर उन्होंने सेठ को भी घर का काम करने की सला दी सेठ भी उनकी बात मानकर उनकी घर चल दिया घर पहुचने के बाद सेठानी ने सेठ को पहचान लिया लेकिन सेठानी घूंगट में थी इस कारण सेठ उसे पहचान नहीं पाया हर दिन की तरह इस बार भी सेठानी ने भगवान विश्णू को भोग लगा कर सभी को खाना परोस दिया लेकिन जैसे ही सेठानी सेठ को खाना परोसने लगी तो भगवान विश्णु ने सेठानी का हाथ पकर लिया और कहा कि ये तुम क्या कर रही हो सेठानी बोली मैं कुछ नहीं कर रही मैं तो भोजन परोस रही हो तब चारो भाईयों ने सेठानी से कहा कि तुम किस से बात कर रही हो सेठानी ने कहा मैं विश्नु भगवान से बात कर रही हूँ तब चारो भाईयों ने कहा हमें भी भगवान विश्नु के दर्शन कराओ सेठानी के अनुरोद करने पर भगवान विश्नु उन सभी के सामने प्रगट हो गए यह देख सेठ ने सेठानी से शमा मांगी और उसे हाथ पकड़ कर घर चलने को कहा तब चारों भाईयों ने बेहन को बहुत सारा धन दे कर विदा किया तब सेठ भी भगवान विश्नु का भक्त बन गया और पूरी श्रद्धा से उनकी पूजा करने लगा इससे उसके घर में फिर से धन की बरसात होने लगी ऐसी माननेता है कि चैद्र पुर्णिमा का व्रत रख कर यह कथा सुनने से सत्य नारैन भगवान के साथ हनुमान जी, प्रभूश्री राम और माता सीता की कृपा भी प्राप्त होती है जै श्री राधी